Hello guys, welcome to Graphos Study. तो स्वागत है आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल Graphos Study में। तो इस वीडियो में आज बात करेंगे बिहार में जो अमीन की वैकेंसी आई है उसी के बारे में कि किस प्रकार से इस फॉर्म को फिलअप करना है, क्योंकि इस फॉर्म को भरने के बाद आपको इसमें कोई एडिट का ऑप्शन नहीं दिया गया है। इसलिए फॉर्म को भरने से पहले बहुत सावधानी से इस फॉर्म को भरें ताकि कोई इसमें दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। इसके लिए करना क्या होगा, अगर जो आप अपने मोबाइल से भर रहे हैं तो क्रोम में जा कर के वहाँ से आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र में एक डेस्कटॉप साइट होगा, उसको कर लेना है। और फिर आप यदि पीसी से भर रहे हैं तो फिर क्रोम खोलना है और यहाँ पे सर्च करना है। सर्च बॉक्स में B C E C E B C E C को जो है सर्च कर देना है। यहाँ पे सर्च करने के बाद यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन आया है Bihar combined entrance competitive examination board, इसी को ओके करना है। इसको ओके करने के बाद फिर यहाँ नीचे आए, देखिए छः नंबर में दिखा रहा है online portal of directorate of land records and survey, इसी पे जाकर के आपको क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ से चार चार जो है नोटिस इसमें दिया हुआ है, apply online, prospectus of D L R C, important notice दिया हुआ है, दो नोटिस, इसको आप पढ़ ले बढ़िया से। तो चलिए इसको अप्लाई करना है तो अप्लाई ऑनलाइन कर देना है। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद देखिए आपको इस प्रकार से पेज खुल जाएगा। इसमें यदि आप रजिस्ट्रेशन कर लिए हो तो इसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है और इसमें पासवर्ड भरना है। यहाँ पे एक कोड जो दिया गया है इस कोड को यहाँ पे भर के सबमिट कर देना है। और यदि आप नए कैंडिडेट हैं तो click here for new registration, यहाँ पे जो है दिख रहा है आपको click here for new registration, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे जो है पोस्ट के बारे में पूछेगा कि कौन सा पोस्ट के लिए आप अप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं। तो इसमें चार पोस्ट हुआ है, Bihar surveyor assistant, settlement officer है, कानूनगो है और अमीन है, और फिर यहाँ सर्वे क्लर्क है। तो चलिए हम एक पोस्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, स्पेशल सर्वे क्लर्क को। उसके बाद यहाँ पोस्ट कोड अपने आप आ जाएगा, चार है। उसके बाद फिर यहाँ नीचे पूछ रहा है do you fulfil the minimum education eligibility the selected post, कि क्या आप जो है इस सिलेक्टेड पोस्ट के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है, तो इसमें एस कर देना है आपको। फिर यहाँ पे आकर के आपको सबसे पहले फर्स्ट नेम देना है, जो भी आपका नाम रहे। फिर यहाँ पे कंफर्म नेम देना है फर्स्ट नेम को ही, फिर मिडिल में यहाँ पे नाम देना है, फिर कंफर्म यहाँ करना है और लास्ट नेम में यहाँ पे देना है और फिर यहाँ पे कंफर्म कर देना है।
मान लिया जाए आपका नाम है गौतम कुमार, तो गौतम यहाँ पे देना है और फिर यहाँ पे भी गौतम लिखना है, फिर नीचे लास्ट नेम में कुमार कुमार लिख देना है। उसके बाद नीचे आने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया गया है, मोबाइल नंबर में आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है। फिर वही मोबाइल नंबर जो आप डाल रहे हैं उसी को यहाँ पे फिर से डाल देना है। इसमें कंफर्म करने के लिए यहाँ से फिर से उस मोबाइल नंबर को डाल देना है। उसके बाद नीचे आना है और इसमें ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद कंफर्म ईमेल आईडी कर देना है। उसके बाद ये जो कोड दिया गया है सिक्योरिटी कोड, इसमें भर के आपको यहाँ पे जो है सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। तो चलिए इतना हम करते हैं, उसके बाद फिर नेक्स्ट पेज में देखते हैं। चलिए तो यहाँ पे हम नेक्स्ट कर दिए हैं। वहाँ आप जैसे ही सबमिट करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, उसको वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद जो है इसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दोनों दे दिया जाएगा। उसके बाद इस प्रकार से आपका खुल जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे नेक्स्ट करने के बाद आपको सबसे पहले ऊपर पूछ रहा है सिलेक्ट मिनिमम एजुकेशन एलिजिबिलिटी क्या है, तो मिनिमम इसमें ग्रेजुएशन खोज रहा था, तो ग्रेजुएशन इसमें कर देना है। उसके बाद are you permanent residence of Bihar, यदि बिहार के आप परमानेंट निवासी है तो यहाँ पे एस करना है, नहीं है तो फिर नो कर देना है। रिजर्वेशन कैटेगरी, आप जो भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसमें आपको सिलेक्ट कर लेना है। जनरल है, B C, E B C, S C, S T, जो भी कैटेगरी से है आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर कह रहा है do you claim for non creamy layer, क्या आप नॉन क्रीमी लेयर से संबंधित है तो है तो एस करें, नहीं है तो फिर नो करना है। फिर है do you claim the economical weaker section section जो जनरल के कैंडिडेट जो जनरल के कैंडिडेट है यहाँ पे उनमें उनको भरना है ई डब्ल्यू एस में क्या क्या वे जो है वीकर सेक्शन में है, तो एस है तो एस करना है, नहीं है तो फिर नो कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट है do you claim disability quota, क्या आप जो है इसका मतलब हुआ कि आप विकलांग विकलांग हैं, है तो एस करें, नहीं है तो फिर नो करें। और यदि आप इसमें एस करिएगा तो इसमें पूछेगा nature of disability, nature of disability में आपको क्या है कि visual impairment, deaf and dumb, क्या आप गूंगा है, locomotor, mental disorder, multiple disability, तो इसमें जो भी आपका रहे उसको आपको सिलेक्ट करना है, नहीं तो फिर इसमें नेचर ऑफ डिसेबिलिटी में नो ही रहने देना है। उसके बाद परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी इसमें लिखना है, एस करने के बाद नो में तो फिर सब कुछ भरना नहीं है। नीचे आना है do you claim for freedom fighter dependent quota, क्या आप फ्रीडम फाइटर कोटा से हैं, है तो एस करना है, नहीं है तो फिर नो करना है। रिलेशनशिप विथ फ्रीडम फाइटर, अब पूछ रहा है इसमें अगर जो आप एस करते हैं यहाँ पे तो इस ऑप्शन में पूछ रहा है कि आपको क्या रिलेशन है फ्रीडम फाइटर से, आपके दादा है, नाना है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है।
Do you have Aadhaar card, यदि आपके पास आधार कार्ड है तो एस करें, नहीं है तो फिर नो कर देना है। और यहाँ पे एस करिएगा तो इसमें आधार नंबर, आधार कार्ड नंबर जो है भरना है। ऑप्शनल है, आप चाहे तो भर सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी भर सकते हैं। उसके बाद अग, अगला जो है उसमें पर्सनल डिटेल्स में सबसे पहले आपको जेंडर भरना है। जेंडर क्या है, मेल है तो मेल भरे, फीमेल है तो फीमेल भरना है। डेट ऑफ बर्थ में डेट ऑफ बर्थ जो है आपका वो भर देना है इसमें। उसके बाद फिर मैरिटल स्टेटस इसमें भरना है, क्या आप विवाहित है, अविवाहित है, विडो है, ये जो भी है आप उसमें सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन, एक मार्क आपको आपके शरीर का बताना है कि क्या आप ही व्यक्ति आपको वेरिफिकेशन के समय आपको यह जो मार्क मिलाया जाएगा, कहीं पे तिल का निशान हो तो वो यहाँ पे लिख देना है। उसके बाद फादर्स नेम इस बॉक्स में भरना है, मदर्स नेम इस बॉक्स में भरना है। उसके बाद कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस, एड्रेस में आपका घर भरना है। एड्रेस टू में पोस्ट भर दीजिए, एड्रेस थ्री में पुलिस स्टेशन भर दीजिए। उसके बाद स्टेट, जो भी स्टेट से हैं आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसमें इस बॉक्स में बिहार है तो बिहार से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सिलेक्ट करना है तो डिस्ट्रिक्ट नवादा हो जाएगा। जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है इसका नवादा है तो इसमें नवादा चुन लेना है। आपका जो डिस्ट्रिक्ट रहे वो डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करना है। ब्लॉक आपका जो रहे वो ब्लॉक सिलेक्ट करना है और पिन कोड यहाँ पे भर देना है। उसके बाद परमानेंट एड्रेस में ही अगर जो आपका परमानेंट एड्रेस और करस्पॉन्डिंग एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे सेम पे जो है क्लिक कर देना है। सेम पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी डाटा ऊपर लिखा गया है वह सारा डाटा इसमें नीचे आ जाएगा। उसके बाद इसमें बताया गया है एप्लीकेशन फीस जो चार्ज किया जा रहा है वह आठ सौ रुपया है। इतना भरने के बाद यहाँ पे जो वैलिडेट your details है इस पे आपको जो है एक बार क्लिक कर देना है। तो इसमें वन या more error found in page, इसमें कुछ एरर है, उसमें एरर देखिए कहाँ हो जाएगा तो इसमें आपको बता देगा। देखिए यहाँ पे एरर यहाँ छूट गया है, please select date of birth year, तो इसमें आप ईयर को आप सिलेक्ट कर लें। तो यही वैलिडेट करने के बाद आपको कुछ भी गलती रहेगा तो इसमें बता देगा। फिर से वैलिडेट कर देते हैं तो देखिए वैलिडेट सक्सेसफुली लिखा गया है। इसका मतलब हुआ कि सारा डिटेल्स जो भरा गया है वह सही है। उसके बाद फिर सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपको जो है क्वालिफिकेशन में इसमें भरना है। क्वालिफि एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको मैट्रिक का इसमें और इंटर का इसमें और ग्रेजुएशन का इसमें भरना है। उसके बाद अब आपका कोई हायर क्वालिफिकेशन है, एम ए किए हुए हैं आप, तो उसके डिटेल्स इसमें भर देना है। तो स्कूल का नाम पहले भरना है, किस स्कूल से आप पास किए हैं। उसके बाद बोर्ड का नाम, फिर इंस्टीट्यूट टाइप, गवर्नमेंट है या फिर प्राइवेट है, जो भी है आप यहाँ भर दे। पासिंग ईयर, पासिंग स्टेट भर दे, पासिंग डिस्ट्रिक्ट भर दे और कब पास किए हैं वो भरना है। यहाँ पर एग्रीगेटेड मार्क्स भर देना है।
और उसके बाद यहाँ पे नंबर भर देना है कि मार्क ऑब्टेन्ड कितना आपको प्राप्त हुआ है मैट्रिक में, तो इसका तीन सौ पचासी प्राप्त हुआ है तो तीन सौ पचासी यहाँ पे भर दिए। और फुल मार्क्स, फुल मार्क्स कितना का था तो पाँच सौ नंबर का था, तो यहाँ पे कर देने के बाद खुद यह जो है मार्क ऑब्टेन्ड कैलकुलेट कर लेता है परसेंटेज में। सारा डिटेल्स भरने के बाद इसमें भी आपको वैलिडेट your details कर देना है। देखिए यहाँ वैलिडेट सक्सेसफुली हो गया है। उसके बाद फिर सेव एंड नेक्स्ट यहाँ पे कर देना है। फिर आगे आपको फोटो एंड एजुकेशन के बाद जो है क्वालिफिकेशन के बाद आपको फोटो एंड सिग्नेचर में आपको जाना है। आप नेक्स्ट करिएगा, आपको इस पेज पे ही रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद सबसे पहले आपको scan photograph of the candidate, यहाँ फोटो भरना है इस बॉक्स में, इस बॉक्स में सिग्नेचर भरना है। और जो इस थर्ड वाला बॉक्स है इसमें आपको मैट्रिक का पासिंग सर्टिफिकेट भरना है। उसके बाद अगला इसमें है, इसमें आपको मैट्रिक का मार्कशीट भरना है। उसके बाद ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट इसमें डालना है और कास्ट सर्टिफिकेट इसमें आपको भरना है और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट इस वाले बॉक्स में आपको भरना है। उसके बाद ये सिक्योरिटी कोड दिया हुआ है, इसमें इस बॉक्स में सिक्योरिटी कोड भर देना है। तो जो जो लिखा हुआ है कैपिटल में स्मॉल में उस प्रकार से ही आपको लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट में ए, करने के बाद आपको एक पॉपअप खुला है, इसमें लिखा हुआ है कि are you sure the uploaded document is incorrect. तो आप बढ़िया से भरे डॉक्यूमेंट को, तो सही है तो ओके कर देना है, अगर जो कोई गलती है तो कैंसिल करके फिर से आप देख आप उसको देख सकते हैं। तो ओके कर देते हैं, सारा जो डॉक्यूमेंट है वह सही है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देने के बाद आपका सारा डिटेल्स प्रीव्यू हो जाएगा। आप जो जो चीज़ भरे हैं यहाँ पे सारा डिटेल्स आपका खुल के आ जाएगा। उसके बाद करना क्या है, आपको यहाँ पे I confirm this is my photo इस पे जा कर के आपको सेलेक्ट कर लेना है, टिक लगा देना है बॉक्स में। उसके बाद एक I agree इसमें सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फिर इस वाले बॉक्स में आपको ये जो सिक्योरिटी कोड दिया हुआ है इसको आपको भर लेना है, जिस प्रकार से दिया रहे, स्मॉल तो स्मॉल, कैपिटल तो कैपिटल, इस प्रकार से आपको भर के फिर यहाँ पर I confirm this is my signature इसमें भी टिक लगा देना है चेक बॉक्स में। उसके बाद फाइनल सबमिट यहाँ से आपको कर देना है। तो चलिए फाइनल सबमिट यहाँ से कर देते हैं। फाइनल सबमिट करने के बाद आपको रहेगा पेमेंट करना, तो वो भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए Jay Hind, वंदे मातरम।